कि अधियो ना में उन्हों कि इत्ति जैर जी मातागर सांधा कि अधियो देख पैन के दिलाजे अधियर आई आगचार समझी तो गुरु जी में उन्हों इस सब्दा उचावन दी कि इत्ति जी मेरी पूर्व दास मंदिर बटोत में आए हैं और यहां पे आज गुरुवदास जी की जन्ति बनाई जा रही है जैसे कि पूरे विश्व में गुरुवदास जी की जन्ति बड़ी दूवदाम से बनाई जा रही है वैसे ही आज हमारे मतोर में भी यह प्रोग्राम बहुदाम से बनाया गया आज इनके चनव दिक पर आज यहां पे सत्संग हुआ और उसके बाद आरती हुई उसके बाद जो गुरुपर लंगर होता है वो दिया गया और यहां पे हम हर एक community के लोग यहां पे सत्संग सुनने आए थे गुरुजी की अच्छी भुवानी सुनने आए थे और उनके संदेश को हमने सुना और हमने आगे उनके संदेश पर चलने का निरने लिया है कि हम उनकी ही संदेश पर चलेंगे हम हमारे जो गुरुजी है वहाँ उनका संदेश हमारे आज के जमाने में सबसे ज़्यादा लोगों के लिए ये संदेश है कि जाती पाती को पीछे चोड़के हमने एकता को अपनाना है और साथ में देख ओकर चलना है कि हमकी कूच नीच जो है वह हमेशा आदमी को अलग करती है तोडती है पर एकता जो है हमेशा जोड़ती है इसलिए हम सबने एक निर्ने लिया है कि हम जितने भी हमारे कुछ लोग जो हमसे दूर जाते हैं जाती पाती को आहमें देते हैं हम उनकी आहमित को वो चीज़ को कतम करके हम एक ताप की मसाल बनाएंगे और सारों को मसाल में मिलाकर चलेंगे मानवता ही सबसे बड़ा दर्म है